केराना लोकसभा उप्चुनाव में जीत के लिए बीजेपी हर कोशिश में लगी है. बीजेपी अब विपक्षी खेमे के असंतुष्टों को साथ लाकर चुनावी गनित दुरुस्त करने में जुटी है. इसकी शुरुआत बागपत के पूर्व विधायक और रालोद के राश्ट्रिय प्रवक्ता चौदरी साहब सिंग को बीजेपी में शामिल करने से हो गई है. लखनु में साहब सिंग ने बीजेपी का दामन थाम लिया चौदरी साहब सिंग अखिलेश सरकार में पशुधन विकास विभाग के सलाहकार भी रहे हैं. पूर्व विधायक साहब सिंग के साथ बीएसपी निता चरण सिंग जाटव, बीएसपी के पूर्व जिलाध्यक्ष रजनिकांत जाटव ने भी बीजेपी की सदस्य अताली है साहब सिंग के बीजेपी जवाइन करने के बाद राष्ट्रिय लोक दल, रालोद को जबर्दस्थ शटका लगा है कैराना उपचुनाव से पहले बीजेपी के द्वारा खेले गए इस चुनावी पासे ने विपक्ष की परेशानी को बढ़ा दिया है बीजेपी के रणनीतिकार कैराना में समाजवादी पार्टी के नेता को ही राष्ट्रिय लोक दल से खड़ा करने और उपचुनाव में दोनू ही सीटों पर मुसलिम उम्मीदवारों को उतारने से बने समीकरन को अपने पक्ष में करने के मूड में है जानकारी के मुताबिक तीनों नेताओं ने लखन उस्थित बीजेपी मुख्यालय पर ग्यारह बजे के बीजेपी की सदस्यता ग्रहन की मीजेपी प्रदेश अध्यक्ष्टो महिंद्रनात की मौझूगी में चौदरी साहब सिंग, संभल के बस्पा निताचरण सिंग, भारती जाटव और मुरादाबाद के रजनिकांत जाटव ने पार्टी की सदस्यता ली कैराना उपचुनाव में रालोद की टिकट पर सपा समर्थित तबस्स्म हसन मैदान में हैं 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले रालोद किसी भी कीमत पर कैराना उपचुनाव जीत कर पश्चिम उत्तर प्रदेश में वापसी करना चाह रही है क्योंकि मौजुदा समय में रालोद का न कोई सदस्य लोकसभा में है और नहीं विधानसभा में ऐसे में कैराना उपचुनाव में जीत के लिए रालोद एडी चोटी का जोर लगा रही है